हेलो एवरीवन, मैं Ankit Singh PathIASacademy में आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि हमारे पास एक बहुत बड़ी भर्ती है, शिक्षक भर्ती परीक्षा, और बहुत सारे VYAPAM और भी आगे एग्जाम लेने वाले हैं। तो PathIASacademy ने यूट्यूब पर आपके लिए प्रोग्राम चलाया है और साथ ही साथ क्लासरूम प्रोग्राम में अवेलेबल है। शिक्षक भर्ती, छात्रावास अधीक्षक, होस्ट जिसको हम Hostle wardern भी कहते हैं, Patwari, RI और जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं छत्तीसगढ़ में हैं उन सारी परीक्षाओं के लिए हम लोग सीरीज लेकर आ रहे हैं। ये गणित की कक्षा है, गणित की क्लास है, जिसमें आपको गणित की 20 से भी अधिक वीडियो मिलेंगे, यानी लगभग लगभग आपका 50% सिलेबस तो यहीं पर हो जाएगा। और ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की श्रृंखला होगी इस वीडियो से और आने वाले सभी वीडियो से। उम्मीद है कि बहुत सारे प्रश्न सीधे-सीधे आपके एग्जाम में आएंगे। तो इस सीरीज के थ्रू चलिए इस सीरीज को पढ़िए, आपको ये श्रृंखला कामयाबी के मार्ग तक जरूर पहुंचा देगी, कामयाबी तक भी पहुंचा सकती है। मार्ग पर आ जाओगे, सही रास्ते को चुनोगे, सही पाथ को चुनोगे तो जरूर कामयाब होगे। तो जैसा कि ये हिंदी तथा अंग्रेजी दोनों भाषाओं में होगी, जो हमारे क्वेश्चंस होंगे भाषा हिंदी ही रहेगी और एकदम बेसिक से जो भी होगा सारी चीज़ें बेसिक से होंगी, बेसिक बेसिक चीज़ें ही एग्जाम में आती हैं। तो आज का टॉपिक है परसेंटेज पार्ट वन, यानी परसेंटेज का पार्ट टू भी आपको मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं थोड़ा सा सिलेबस कि क्या क्या हमारे पास सिलेबस है। देखो सिलेबस जो VYAPAM ने प्रोवाइड कराया है उसने गणित के सिलेबस को यूनिट यानी इकाई एक, इकाई दो और इकाई तीन में रखा है। मैंने इकाई एक और इकाई दो के जो भी टॉपिक है उस टॉपिक को इकाई एक में रख लिया है, सबको मिला दिया है, ताकि जो सीक्वेंस मैं आपको वीडियो का देने वाला हूं वो इस सीक्वेंस में मिले। जैसे हमें पढ़ना क्या क्या है, प्रतिशत और प्रतिशत का अर्थ, प्रतिशत को दशमलव व दशमलव को प्रतिशत में बदलने से संबंधित प्रश्न, ये इकाई एक में था। और इकाई दो में क्या था, इकाई दो में था प्रतिशतता, जन्म व मृत्यु दर, जनसंख्या में वृद्धि या ह्रास से संबंधित प्रश्न। ठीक है, तो ये सारे प्रश्न हम लोग वीडियो टू में देखेंगे। ये परसेंटेज का वीडियो टू आएगा और ये अभी परसेंटेज का वीडियो वन आप देख रहे हो।
अब जब प्रतिशत पढ़ लिया तो लाभ हानि क्यों छोड़े? तो लाभ हानि पढ़ेंगे, क्रय विक्रय मूल्य, लाभ हानि, इन्हें प्रतिशत के रूप में व्यक्त करना, ये आपके सिलेबस ने दिया है। लेकिन सिर्फ लाभ हानि पढ़ लेने से नहीं होगा, क्योंकि जब आप क्रय विक्रय करते हो तो क्रय विक्रय करने के लिए छूट भी मिलता है, तो उस छूट को कैसे समझोगे? तो उस छूट की सीमा को समझने के लिए एक डिस्काउंट टॉपिक करके आता है, तो मैं डिस्काउंट यानी छूट या बट्टा उस टॉपिक का एक अलग ही वीडियो दूंगा, तो इसमें भी आपको दो वीडियो मिल जाएंगे। वैसे ही जब प्रतिशत पढ़ लिया तो हमें साधारण ब्याज भी पढ़ना होगा। सामान्य ब्याज, साधारण ब्याज, साधारण ब्याज क्या है, इससे संबंधित प्रश्न। ये जरूर सिलेबस ने बोला है कि साधारण ब्याज पढ़ो, लेकिन आप देख लेना क्वेश्चन पेपर लेकर कई बार उसमें कंपाउंड इंटरेस्ट यानी चक्रवृद्धि ब्याज के भी क्वेश्चन पूछता है। तो साधारण ब्याज पढ़ोगे तो फिर चक्रवृद्धि ब्याज क्यों छोड़ूं, वो भी आपको पढ़ा दूंगा। उसके बाद हमारे पास है औसत, औसत निकालने से संबंधित प्रश्न, question related to finding average. English में मैं थोड़ी चीजें इसलिए लेकर आया हूं कि कई सारे स्टूडेंट अंग्रेजी माध्यम से भी पढ़े होते हैं, या कई सारे स्टूडेंट को दोनों चाहिए, थोड़ा सा इंग्लिश थोड़ा सा हिंदी, तो सबके लिए ये वीडियो काफ़ी ही मददगार होगी। फिर हमारे पास है चाल समय दूरी, चाल समय और दूरी निकालने संबंधित प्रश्न। अब जब चाल समय दूरी निकालोगे तो आपको टाइम एंड वर्क भी पढ़ लेना चाहिए थोड़ा सा, तो वो भी वीडियो मिलेगा। अनुपात एवं समानुपात और समानुपाती भागों में विभाजन, तो मैं आपको एक अनुपात पे अलग क्वेश्चन दे दूंगा, रेशियो का वीडियो, और समानुपात पे एक अलग वीडियो दे दूंगा। दो वीडियो यहां से भी हो जाएंगे। हो सकता है कि अनुपात में एज रिलेटेड और पार्टनरशिप ऐसे ऐसे भी मैं आपको दो चार वीडियो और प्रोवाइड करा दूं, ठीक है। उसके बाद महत्तम समापवर्तक, लघुत्तम समापवर्त्य, greatest common factor and least common multiple क्या है और इससे संबंधित प्रश्न और समस्याओं को हल करने हेतु सूत्र, यानी हमें फॉर्मूला भी पढ़ना है। तो इसमें भी हो सकता है कि आपको दो वीडियो मिल जाए, एक वीडियो से भी ये काम चल सकता है, क्योंकि जब हम महत्तम और लघुत्तम पढ़ेंगे तो नंबर सिस्टम क्यों छोड़ेंगे, नंबर सिस्टम भी पढ़ लिया जाएगा। उसके बाद ये यूनिट थ्री, ये यूनिट वन और टू में देखो आठ टॉपिक है, आप सिलेबस से वेरी मैच कर सकते हो। यूनिट थ्री में क्या है, एडवांस maths, थोड़ा सा समतल आकृतियां, त्रिभुज, चतुर्भुज और वृत्त। समतल आकृतियां मतलब टू डी फिगर कहते हैं जिसको।
Plane figures, triangle, quadrilateral and circle, इसके बारे में हमें पढ़ना होगा। समतलीय आकृतियों का क्षेत्रफल, त्रिभुज, आयतन, समानांतर चतुर्भुज एवं समलंब चतुर्भुज, यानी ये हो गया मेंसुरेशन टू डी, क्षेत्रफल तथा परिमाप निकालना। और ये हो गया मेंसुरेंस थ्री डी, ठोस की मांगे, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, क्षेत्रफल, आयतन, घन और घनाभ भी पढ़ना। और ठोस की मांगे मतलब आपको बेलन, शंकु, गोला, ये सब भी पढ़ना है। तो इस सबसे भी रिलेटेड वीडियो मिलेंगे। तो टॉपिक कितने हो गए? आठ, नौ, दस, ग्यारह। और मैंने लगभग लगभग सभी टॉपिक पे दो दो वीडियो कम से कम देना है। तो ग्यारह दूना बाईस तो यही आपको दिख रहा है। तो ऐसा नहीं कि PathIASacademy बस आए यूट्यूब पर दो वीडियो देके और चली जाए। जब हम पढ़ाने आए हैं तो आपके एग्जाम तक आपके साथ रहते हैं। छत्तीसगढ़ की पहली एकेडमी है जो अपने तय समय सीमा में सारा सिलेबस ख़त्म करती है और आपको अपडेटेड नोट्स, मटेरियल और टेस्ट सीरीज के साथ पढ़ाती है, जिससे सर्वाधिक रिजल्ट प्राप्त होता है। तो PathIASacademy पहली बार VYAPAM में है, पहली बार VYAPAM की चीज़ों को पढ़ा रही है। इसके पहले PathIASacademy ने VYAPAM और वन डे एग्जाम नहीं पढ़ाए हैं। तो इसके लिए आप एक बार यूट्यूब के माध्यम से जुड़िए। आपको चीज़ें अच्छी लग रही है और भी आपको बेहतर तरीके से तैयारी करनी है तो आप ऑफलाइन या लाइव क्लास कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप रायपुर या आसपास से हैं तो आप क्लासरूम प्रोग्राम को ज्वाइन कीजिए, काफ़ी कम फीस में चीज़ें अवेलेबल हैं। और अगर आप रायपुर से बाहर से हैं तो फिर आप लाइव क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। आप रिकॉर्डेड वीडियो सीरीज जैसे यहाँ पर आपको मिल रहा है, वैसे आपको यहाँ से भी पेन ड्राइव कोर्स भी मिल सकता है। तो आप क्वेरी कर सकते हैं दिए गए नंबरों पर किसी भी सहायता के लिए। चलो, आज का हमारा चैप्टर क्या है? प्रतिशत वन। प्रतिशत, प्रतिशत का अर्थ समझना है हमें, प्रतिशत को दशमलव और वह दशमलव को प्रतिशत में बदलने से संबंधित प्रश्न भी करने हैं। इसके अलावे भी मैं आपको और भी अधिक प्रश्न करवाऊंगा। चलो आगे बढ़ते हैं। मैं आपको एक और इंफॉर्मेशन दे दूं कि टेस्ट सीरीज Hostelwarden के लिए लॉन्च हो चुका है। कुल चौदह टेस्ट आपको देने को मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ दो सौ रुपए कीमत में। इतने का तो समोसा खा जाते हो नहीं। चौदह टेस्ट एक एक दिन अल्टरनेट पर भी दोगे तो एक महीना चलेगा, या हफ्ते हफ्ते दोगे, जैसा भी है आप आकर ऑफिस में विजिट कर सकते हो। ये सिर्फ और सिर्फ दस मार्च तक ही वैलिड है। अगर दस मार्च तक आप लेना चाहते हो तो मात्र दो सौ में, इससे सस्ता टेस्ट कहीं नहीं मिलेगा, इससे कम रुपए में मिलेगा भी तो जो क्वालिटी PathIAS की है वो क्वालिटी आपको कहीं नहीं मिलेगी, क्योंकि सारे यहाँ CGPSC और यूपीएससी की तैयारी कराने वाले, प्रिपरेशन कराने वाले टीचर्स हैं। ये ज़्यादा पढ़ाना चाहते हैं, ज़्यादा देना जानते हैं, तो आप उनसे पढ़ सकते हैं।
और एक बेहतरीन टेस्ट सीरीज का लाभ उठा सकते हैं। चलिए शुरू किया जाए अपना topic. Convert the percentage value into fraction. प्रतिशत मानों को भिन्न में बदलना है। तो प्रतिशत को भिन्न में बदलने से पहले हमें क्या-क्या चीजें आनी चाहिए, आइए सीखते हैं। अच्छा, एक और चीज था यहाँ पर कि प्रतिशत का अर्थ, तो यहीं पर मैं आपको समझा दूं कि प्रतिशत का अर्थ क्या है। हिंदी में क्या कहते हैं इसको? प्रतिशत, प्रतिशत को कहते हैं, देखो प्रतिशत को अगर हम संधि विच्छेद करें तो इसको कहेंगे प्रति जोड़ शत, ये बनता है प्रतिशत। प्रतिशत मतलब एक, प्रतिशत प्रति मतलब एक, और शत मतलब सैकड़ा का ये एब्रीविएशन है, छोटा रूप है। तो शत मतलब सौ, यानी सौ में जो एक की बात करें उसे कहते हैं प्रतिशत, और सौ में जो एक की बात करें उसको कैसे लिखते हैं? एक बटे सौ। इसका मतलब है सौ में एक, और इसको हम इस प्रतिशत चिन्ह से इंगित करते हैं। एक बटा सौ को किससे दर्शाते हैं? इस प्रतिशत चिन्ह से एक बटा सौ को दर्शाते हैं। अब देखिए, ये प्रतिशत चिन्ह से एक बटा सौ को दर्शाएंगे, मतलब प्रतिशत का मान हो गया एक बटा सौ। अगर आपको कहीं एक्स प्रतिशत मिलता है, एक्स प्रतिशत, और बोलेगा कि इस प्रतिशत को हटाइए, यानी इस प्रतिशत को भिन्न में बदलिए, तो कैसे बदलेंगे? तो ये एक्स गुना एक बटा सौ, मतलब ये जो प्रतिशत है वो इसके साथ गुणित रूप में है। तो अब हम इसको लिख सकते हैं x से कम x और बटा सौ, तो ये क्या हो गया x बटा सौ। वैसे जनरली मैं इस x का प्रयोग नहीं करता हूं क्योंकि ये बहुत ही बड़ा बेवफा है, आप x का मतलब समझ सकते हो, ठीक है। तो हम लोग variable A B C D इसके अलावा पच्चीस और है ना हमारे पास अल्फाबेट, तो हम जिसकी मर्जी उसको यूज कर सकते हैं। तो ये है प्रतिशत का मतलब प्रति जोड़ शत, शत मीन्स सैकड़ा, प्रति मीन्स एक, जो सौ में एक की बात करे उसे प्रतिशत कहते हैं, और एक बटा सौ को प्रतिशत चिन्ह से रिप्लेस करते हैं, उससे इसको प्रतिस्थापित करते हैं। तो ये हुआ प्रतिशत का मतलब। अब मैं अगर बात करूं प्रतिशत को बदलने की, तो ये रहा, जैसे सौ प्रतिशत अगर दुनिया में कोई चीज है तो सौ प्रतिशत किसको कहते हैं? हमेशा सौ प्रतिशत एक को कहा जाएगा। सौ प्रतिशत किसको कहा जाएगा? एक को, क्योंकि एक किसी भी संख्या के साथ हर समय गुणा रूप में रहता है, किसी भी संख्या के साथ हर समय भाग रूप में रहता है, ठीक है। जैसे मैं अगर ए लिख रहा हूं तो ये ए बराबर पांच लिख दिया, तो ये ए अकेले नहीं है, ये ए गुना एक बराबर भी पांच ही होगा।
और ए बटा एक बराबर भी पाँच ही होगा। अब ए बराबर ये पाँच गुना एक हो सकता है, यहाँ से ए बराबर पाँच बटा एक हो सकता है। तो किसी भी रूप में एक का प्रयोग किया जा सकता है, एक का पावर एक एक ही होता है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि दुनिया में अगर सौ प्रतिशत कुछ है तो वो क्या है? एक। ठीक है? तो अब पचास प्रतिशत को बोला कि भिन्न में बदलो। तो पचास प्रतिशत को भिन्न में कैसे बदलोगे? तो ये देखो, सौ प्रतिशत है एक तो एक का आधा है ना पचास, सौ का आधा है पचास तो एक का आधा हो जाएगा दो। तो ये तो बिना बदले ही आंसर आ गया। तो बदलेंगे कैसे? अगर आपको मैथमेटिकली जाना है तो क्या करोगे? तो देखो, ये था पचास और इसके साथ लगा हुआ था प्रतिशत चिन्ह। तो आप कर दो पचास गुणित इस प्रतिशत चिन्ह के लिए क्या करोगे? एक बटा सौ। पचास गुणित एक बटा सौ। पचास एक कम पचास और पचास दुना सौ। तो ये हो गया एक बटा दो। पचास प्रतिशत का मान क्या हो गया? एक बटा दो। बाकी आप लॉजिकली भी समझ सकते हैं। तो मैं तो लॉजिक की बात करता हूँ, मैं तो तर्क की बात करता हूँ, मैं मैजिक की बात करता हूँ। कैसे मैजिक की बातें होंगी, आइए आज की पूरी क्लास मैं आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। दस, लगभग दस कॉन्सेप्ट यानी दस टाइप के क्वेश्चन देखने वाले हैं हम आज के वीडियो में। दस टाइप मतलब एक एक टाइप पे दो तीन, दो दो तीन तीन प्रश्न भी हो सकते हैं, यानी तीस से भी अधिक प्रश्न देखेंगे इस वीडियो में। तो जुड़े रहिए अंत तक, कोई प्रमोशन नहीं, कोई इधर उधर की बातें नहीं, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई। आप क्लासरूम को फील करोगे कि कैसे PathIASacademy में क्लासरूम में पढ़ाई होती है, वैसे ही मैं यहाँ भी पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट प्लेटफॉर्म है, इसका मतलब ये नहीं है कि हम कुछ भी आए और कुछ भी करके चले गए। ठीक है, इसके पहले भी VYAPAM आया था तो हम लोगों ने लाइव सेशन लिया था, लाइव क्लासेस चली थी, चार पाँच महीने तक लाइव क्लासेस हमने ली हैं, उसमें भी बहुत सारे बच्चों ने फ़ायदा उठाया है। इसको भी फ़ायदा उठाइए। वीडियो आगे आपको पसंद आती है तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा, लाइक तो करना ही करना है। जैसे फोर्टी परसेंट, अब फटाफट आप सबका फाइंड कर लो अगर आपको आता है तो, और वीडियो को फास्ट करके देख सकते हो। फोर्टी परसेंट तो आप क्या करोगे, फोर्टी इंटू प्रतिशत को आप एक बटा सौ से बदल दो। अब बीस दूना चालीस और बीस पंजे सौ, इसका मान क्या हो गया, दो बटा पाँच। ठीक है, जैसे पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत की बात की जाए तो ये क्या होगा, एक बटा चार। डायरेक्ट लिखूं, ये सौ का चौथाई भाग है तो एक का चौथाई भाग। अच्छा चलो मैं एक डायरेक्ट नहीं लिखता हूँ, मैं आपको हल करना सिखा रहा हूँ। एकदम बेसिक का मतलब एकदम बेसिक ही होता है, कुछ ज़्यादा नहीं कुछ कम नहीं। एक बटा सौ, पच्चीस चौक सौ, ये क्या हो गया एक बटा चार। अब बीस प्रतिशत का मतलब क्या है? तो ये बीस प्रतिशत का मतलब है बीस के लिए बीस। अब मैं एक बटा सौ करूं या बीस बटा सौ कर दूं, बात तो बराबर ही है। बीस एक कम बीस, बीस पंजे सौ, एक बटा पाँच। मैं आपको ये बताना चाहा कि इस बटा सौ होता ही क्यों है। जैसे पंद्रह प्रतिशत, तो पंद्रह के लिए पंद्रह और प्रतिशत के लिए सौ, तो ये क्या हो गया पाँच तिया पंद्रह और बीस पंजे सौ, ये हो गया तीन बटा बीस। अब ये तीन बटा बीस, एक बटा पाँच, एक बटा चार, इस सब का क्या मतलब है ये भी थोड़ी देर में बताऊंगा। इधर देखिए दस प्रतिशत को क्या कहोगे, दस बटा सौ, तो ये ये गया एक बटा दस। ये सब तो याद हो जाती हैं चीज़ें, लेकिन ये आपके सिलेबस में दिया हुआ है तो इसलिए आपको मैं हल करके और साथ ही साथ प्रैक्टिस करके भी दिखा दे रहा हूँ। पाँच प्रतिशत का मतलब पाँच बटा सौ, बीस पच्चीस सौ, एक बटा पाँच। अब ये है छः, दो बटा तीन प्रतिशत। तो सबसे पहले इस मिक्स फ्रैक्शन को तोड़ेंगे। तीन छक्के अठारह और दो बीस बटा तीन गुना एक बटा सौ, बीस एकम बीस, बीस पंजे सौ, पाँच तिया पंद्रह, एक बटा पंद्रह। ये क्या है, तीन एक बटा तीन प्रतिशत, तीन तिया नौ और एक दस बटा तीन, और गुना प्रतिशत का तो चिन्ह है ही, एक बटा सौ, दस से दस गया यानी एक बटा तीस। I think आपको ये बातें समझ में आ रही हैं। जब समझ में आ रही हैं तो चीज़ों को मैं इरेज करके एक बार फिर से बता रहा हूँ, ठीक है। आप नोट कर लो चीज़ों को या वीडियो को फिर से देख लेना। जैसे यहाँ पर हमने दो चीज़ें पढ़ी हैं, पहले मैं क्या बताने वाला हूँ वो बता दूं कि 20 प्रतिशत और 25 प्रतिशत, ठीक है। चलो यहीं पर बता दे रहा हूँ कि अगर आपको ये मिल गया है 20 प्रतिशत और इसका मान क्या निकाला आपने, एक बटा पाँच, और ये आपको याद रह जाए 20 प्रतिशत का मान एक बटा पाँच, तो आप कुछ भी कर सकते हो। जैसे 40 प्रतिशत, तो 20 का दुगना है ना 40, तो इसका दुगना दो बटा पाँच, बीस का तिगुना साठ प्रतिशत, तो तुरंत हो जाएगा एक का तिगुना यानी तीन बटा पाँच। वैसे ही अस्सी प्रतिशत, तो बीस चौके अस्सी, एक चौके चार, चार बटे पाँच। बातें समझ में आ रही है? ऐसे आप बीस, चालीस, साठ, अस्सी प्रतिशत निकाल सकते हो। जैसे आपने पच्चीस प्रतिशत निकाला तो पच्चीस प्रतिशत का फ्रैक्शन आपको क्या दिखा, पच्चीस चौके सौ, एक बटा चार। तो पचास प्रतिशत का क्या दिख जाएगा, पच्चीस का दुगना है दो बटा चार, काटोगे तो एक बटा दो। पचहत्तर प्रतिशत क्या दिख जाएगा, पच्चीस तिया पचहत्तर, एक तिया तीन बटा चार। तो ये चीज़ें आपको बड़े ही आसानी से याद हो सकती हैं और याद हो जाएंगी तो उससे बढ़िया क्या होता है।
चलो, वही मैं बात बताने वाला था यहाँ, परसेंट तो पहले ही बता दिया। यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से प्रत्येक को सरल भिन्न के रूप में व्यक्त कीजिए। अब इसको सरल भिन्न बोला था ना कि प्रतिशत को भिन्न में बदलना, भिन्न को दशमलव में बदलना या प्रतिशत को दशमलव में बदलना, सारी चीजें आपको एकदम बेसिक से सिखा रहा हूं। जैसे 125 प्रतिशत, 125 प्रतिशत का सरल भिन्न क्या होगा? तो अभी अभी आपको बता दिया, 125 गुणित एक बटा सौ या 125 बटा सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, यानी पांच बटा चार आपका उत्तर होगा। ठीक है, अब देखो ये दशमलव में खुद है, तो दशमलव में है तो क्या करोगे? तो पहले तो इस दशमलव को खत्म करो पांच, और इस दशमलव के लिए नीचे एक और जीरो दस गुना प्रतिशत के लिए एक बटा सौ। अब ये हो गया पांच दूना दस और ये हो गया एक बटा दो सौ। क्या होगा? जीरो दशमलव पांच प्रतिशत का मान एक बटा दो सौ। ये है सरल भिन्न। अब एक दशमलव आठ प्रतिशत, वैसे ही अठारह लिखो और इस दशमलव के लिए नीचे एक और इस आठ के लिए एक जीरो और इस प्रतिशत के लिए एक बटा सौ। कि जहां भी प्रतिशत चिन्ह मिले इसका मतलब वो गुणित है एक बटा सौ के साथ। अब ये कुछ कटेगा क्या? कुछ नहीं। अब बोलोगे कि सर ये नौ और ये दो कटेगा, नहीं कटाना, ये गलती नहीं करना। इसको अट्ठारह बटा एक हजार लिख सकते हो, तो अब अट्ठारह ऐसे ही लिख दो, एक दो और तीन अंक के बाद इसको दशमलव कहते हैं, जहां एक रहे उसको दशमलव कहते हैं। तो एक दो और तीन अंक के बाद दशमलव दे दिया, एक और जीरो ताकि ये जीरो दशमलव जीरो एक आठ पढ़ने में थोड़ा अच्छा लगे। चौथे का आंसर आप लोग कीजिए। भले ही आप वीडियो देख रहे हो, लाइव क्लास नहीं है, फिर भी आप लोग रिप्लाई करो जैसे लाइव क्लास में आप रिप्लाई करते हो। ठीक है, बीस प्रतिशत, अब बीस प्रतिशत को कैसे बदलोगे? बीस बटा सौ, तो बीस पंजे सौ, एक बटा पांच। ये रहा चीजों को भिन्न में बदलना, प्रतिशत को भिन्न में बदलना, चाहे वो एक होल नंबर हो चाहे वो दशमलव में हो, हम इस तरीके से बदल लेंगे। आइए आगे देखते हैं। अब कुछ ये मिक्स फ्रैक्शन है, जैसे मिश्रित भिन्न इसको कहते हैं, बारह एक बटा दो प्रतिशत कहते हैं इसको। तो अब मिश्रित भिन्न को पहले तोड़ेंगे नॉर्मल प्रतिशत में, तो दो बारह चौबीस और एक पच्चीस, ये हो गया पच्चीस बटा दो। और इस प्रतिशत के लिए क्या कर देंगे, एक बटा सौ, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, एक बटा दो चौके आठ। ठीक है, अब ये है चौदह दो बटा सात प्रतिशत, चौदह सत्ते अंठानवे, अंठानवे और दो सौ, सौ बटा सात, और प्रतिशत के लिए एक बटा सौ, सौ सौ कैंसिल, यानी एक बटा सात। वैसे ही इसका आप लोग निकालिए, निकाल के रिप्लाई कीजिए।
सोलह दो बटा तीन। टीम देखती रहती है, मैं भी देखता रहता हूँ, आपका रिप्लाई रिप्लाई करना है। सोलह तीन अड़तालीस अड़तालीस और दो पचास। तो ये हो गया पचास बटा तीन और प्रतिशत के लिए एक बटा सौ, पचास से कम पचास पचास दूना सौ, एक बटा छः। ठीक है तो इस तरीके से आप हर तरीके के प्रतिशत को देख लिए कि भिन्न में कैसे बदलेंगे, दशमलव में भी देख लिए और इसको आपने मिक्स फ्रैक्शन में, जैसे इसको ये बारह दशमलव पाँच भी हो सकता था, इसी को साढ़े बारह कहते हैं, इसको चौदह दशमलव दो आठ प्रतिशत भी कहते हैं, इसको सोलह दशमलव छः छः प्रतिशत भी कहते हैं। ठीक है, दोनों का मतलब सेम ही है, दोनों में से कोई भी रहे उसका फ्रैक्शन यही है। और आगे आते हैं और देखते हैं हमारे पास कैसी चीज़ें हैं। निम्नलिखित में से प्रत्येक को दशमलव भिन्न के रूप में समझाइए। देखो पहले से ही ये दशमलव में है और इसको दशमलव में फिर से बदलना है, दशमलव को ही दशमलव में बदलना है। कैसे बदलेंगे? तो जीरो दशमलव सात पांच प्रतिशत ये है ए, ठीक है ना, जीरो दशमलव सात पांच प्रतिशत को दशमलव भिन्न में दशमलव में ही रखना है। तो पहले आप क्या करो, जीरो दशमलव सात पांच लिख दो और प्रतिशत को हटाओ, यहाँ से प्रतिशत हटाना है तो बटा सौ कर दोगे। ठीक है, आपकी मर्जी, अगर आप बिगिनर हो तो आप क्या कर सकते हो कि इस पचहत्तर के नीचे भी इस दशमलव के हटा के सौ कर सकते हो और ये सौ ऑलरेडी है तो अब पचहत्तर पूरा लिख दो, एक दो तीन चार अंक के बाद दशमलव है, एक दो तीन चार अंक के बाद दशमलव है, तो ये आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, और दूसरे तरीके से इसको देखते हैं, जीरो दशमलव आठ, जीरो आठ प्रतिशत, प्रतिशत के लिए एक बटा सौ। तो आप डायरेक्ट आंसर लिख सकते हो कि ये तो जीरो आठ था ही पहले से, ओके, और एक और दो जीरो और बढ़ रहा है तो एक और दो जीरो और बढ़ा दो और यहाँ दशमलव, और ये जीरो का कोई मतलब होता है, कोई काउंटिंग नहीं होता है, ये आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आइए इस प्रश्न को देखते हैं। बारह दशमलव पाँच को पाँच प्रतिशत, तो इसको मैं बारह एक सौ पच्चीस बटा दस लिख सकता हूँ और प्रतिशत के लिए बटा सौ लिख सकता हूँ। तो अब ये क्या होगा, एक सौ पच्चीस, एक दो तीन अंक के बाद जीरो, एक दो तीन अंक के बाद। ठीक है, बोलोगे कि नहीं समझ में आया, समझा देता हूँ। एक सौ पच्चीस बटा एक हजार लिखोगे ना, एक दो तीन एक दो तीन के बाद दशमलव लगा दोगे, आपका उत्तर हो जाएगा। काटना नहीं कि पांच पच्चे पच्चीस, सॉरी पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और पच्चीस चौके सौ, फिर प्रॉब्लम हो जाएगा। ठीक है, आंसर तो आएगा लेकिन काफी लेंथी हो जाएगा।
अब हमारे पास है भिन्न को प्रतिशत में बदलना। भिन्न को प्रतिशत में उल्टा पढ़ेंगे। तो मैंने क्या बताया आपको कि एक हमेशा कितना प्रतिशत होगा? सौ। या आप खुद से पूछिए, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि एक कितना प्रतिशत होता है, तो एक हमेशा सौ प्रतिशत होता है। तो अब मैं बोलूं दो कितना होता है, जिसका एक से कोई लेना देना नहीं है, तो दो भी आप रिप्लाई करो, देखता हूं आप क्या रिप्लाई कर रहे हो। दो भी हमेशा सौ प्रतिशत ही होगा, तीन भी हमेशा सौ प्रतिशत भी होगा। दुनिया का कोई नंबर अपने आप में हमेशा हमेशा सौ प्रतिशत ही रहता है। लेकिन अगर मैं ये कहूं कि यदि इफ एक बराबर सौ प्रतिशत तो तो दो बराबर कितना, तब आप कह सकते हो कि यदि एक दो है सौ प्रतिशत है तो एक के रिस्पेक्ट में एक की तुलना में दो दो गुना है तो सौ का दो गुना दो सौ हो जाता है। तीन कितना होगा? तीन सौ प्रतिशत। तो एक बटा दो कितना होगा? तो एक के लिए क्या लिख रहे थे? सौ प्रतिशत, और बटा दो इसको भी कर देंगे, एक बटा दो को सौ प्रतिशत बटा दो बराबर पचास प्रतिशत लिखा जा सकता है। यह है भिन्न को दशमलव, सॉरी भिन्न को प्रतिशत में बदलना। एक बटा दो को हमने पचास प्रतिशत कर दिया। वैसे ही एक बटा तीन, तो एक के लिए क्या लिखते हैं? सौ प्रतिशत, और तीन के लिए बटा तीन। तो अगर मैं इसको एक गुना सौ प्रतिशत लिखूं तो कोई फर्क पड़ेगा क्या? और बटा तीन है तो कोई फर्क नहीं पड़ा। यानी ये भी हो सकता है कि इसको मैं एक बटा तीन ज्यों का त्यों रहने दूं, जैसा ये एक बटा तीन प्रश्न में था, और इसको मैं सौ प्रतिशत से गुना कर दूं तो बात बन सकती है। देखो तीन तिया नौ बचा एक, तीन तिया नौ दशमलव तीन तीन, यानी ये क्या हो गया तैतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत। तो अल्टीमेटली हमने सीखा क्या कि जो भी भिन्न है उसको आपको प्रतिशत में बदलना है, सौ से गुना करा दीजिए वो प्रतिशत में बदल जाएगा। जैसे दो बटा तीन, तो दो बटा तीन ये भिन्न है, प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना करा दो, ये कितना हो जाएगा छियासठ दशमलव छह छह प्रतिशत। बातें समझ में आ रही है? भले ही ये वीडियो क्लास है या फिर आप कोई भी किसी भी तरीके से PathIAS से जुड़े हो, आपको वीडियो में कोई चीज़ें हो सकता है कि समझ में नहीं आ रही हैं और आपको एडमिशन भी नहीं लेना है, फिर भी आप अगर रायपुर या आसपास से हो तो आप Raipur Path IAS academy visit कर सकते हो, कॉल करके आना और टीचर अवेलेबल रहेंगे, आपके सारे डाउट सारे क्वेरी को खत्म कर देते हैं। आपका एडमिशन है या नहीं है, आप एक स्टूडेंट हैं और आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो हम आपके लिए तैयार हैं, ठीक है।
जो भी आप मिलना चाहते हो, हाँ आप स्टूडेंट हो, आप पढ़ाई कर रहे हो PathIASacademy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर, और यूं ही आपका मन कर दिया कि चलो एक बार सर से मिल के आते हैं, तो भी आप आ सकते हो किसी भी टाइम PathIASacademy। बस आने से आधे घंटे पहले कॉल कर देना, या फिर आ भी जाओगे, अगर मैं ऑफिस में या कोई भी टीचर अवेलेबल नहीं है तो आप कॉल करना कि सर मैं यूट्यूब देखता हूँ, आपसे मिलने आया हूँ, कुछ पूछना हो या नहीं पूछना हो फिर भी आप आ सकते हो। आपको गाइडलाइंस लेनी है कि कैसे तैयारी करूँ सर आगे, या फिर जो भी रीज़न है, आप आकर अपने तैयारी से संबंधित या कुछ भी बातें कर सकते हो। चलो एक बटा चार। अब एक बटा चार का मतलब क्या है? अब तो फटाफट तैयार रेडी हो जाओ और मेरे से पहले आंसर कर लो। मतलब 25% कहते हैं, जहां भी एक बटा चार देखे 25%। तीन बटा चार क्या है? तो तीन बटा चार गुना सौ यानी पच्चीस तिया पच, पच्चीस सौ के सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर प्रतिशत। पांच बटा चार क्या है? अब बटा चार का मतलब तय हो गया ना पच्चीस। देखो पच्चीस तिया पचहत्तर बटा चार है तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस प्रतिशत, बटा चार है तो पच्चीस सते एक सौ पचहत्तर प्रतिशत। आप इस तरीके से निकाल सकते हो। चलो इसका बताओ फटाफट, एक बटा पांच का मतलब क्या है? एक बटा पांच का मतलब, चलो एक बार कर देता हूं, गुना सौ, तो अब ये कट गया बीस से, तो ये बीस, तो अब एक बटा पांच जहां भी है उसका मतलब है बीस प्रतिशत। अब एक बटा पांच का जो भी गुणज है वो बीस प्रतिशत के गुणज होगा, तो दो बटा पांच यानी ये क्या है, ये कुछ नहीं है, दो गुना एक बटा पांच है, और एक बटा पांच का मतलब बीस प्रतिशत है, तो दो से गुना कराओगे तो चालीस प्रतिशत हो जाएगा। बाकी आपकी मर्जी, दो बटा पांच गुणित सौ कर दोगे तो पांच दूना दस, बीस दूना चालीस प्रतिशत आपका उत्तर आ जाएगा। तीन बटा पांच है तो तीन बटा पांच गुणित सौ यानी साठ प्रतिशत। क्या जरूरत है अब करने की? चार बटा पांच बीस चौके अस्सी प्रतिशत, छह बटा पांच बीस छक्के एक सौ बीस प्रतिशत, कुछ भी निकाल सकते हो, इतना फास्ट हो जाए। तो ये तो आपके सिलेबस में दिया है, और मैं ये परसेंटेज पढ़ाने से पहले एज अ बेसिक इंफॉर्मेशन पढ़ाता हूँ, और बेसिक इंफॉर्मेशन से ही आपके सारे क्वेश्चन VYAPAM में पूछ लिए जाते हैं। तो बेसिक इतना है तो कितना होता होगा परसेंटेज? बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत बड़ा, यानी आपको मैं अगर दो लेक्चर भी देता हूँ यूट्यूब में, घंटे घंटे भर के लेक्चर देता हूँ, फिर भी ये थोड़ा सा कम ही है। बट जो सिलेबस दिया है मैं सिलेबस आपको कंप्लीट कराऊंगा यूट्यूब पर ही, तो आप हर रोज हर हफ्ते में एक वीडियो अभी मिलेगी, आगे चल के दो वीडियो भी हो सकती है हर हफ्ते, तो एंजॉय करते रहिए। एक बटा छः को फटाफट आप रिप्लाई कीजिए, मतलब सौ बटा छः।
सौ बटा छः। तो इसको हम क्या कर सकते हैं? तो ये काटना चाहो तो काट लो, पचास बटा तीन, अब सोलह तिया अड़तालीस और दो पचास बटा तीन, सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत को आप सोलह दशमलव छः छः प्रतिशत भी कह सकते हो। एक बटा सात को क्या कहोगे? तो एक बटा सात को आप सौ बटा सात यानी चौदह सत्ते अंठानवे और दो बटा सात प्रतिशत भी कह सकते हो, जिसको चौदह दशमलव दो आठ प्रतिशत भी कहते हैं। दशमलव भी बता देता हूँ क्योंकि बात में परेशानी ना हो। एक बटा आठ आप खुद से निकालिए, एक बटा आठ को क्या कहते हैं मुझे तो पता है, इसको साढ़े बारह, बारह दशमलव पाँच प्रतिशत भी कहते हैं। वैसे ही एक बटा नौ, एक बटा नौ को क्या कहेंगे? एक बटा नौ मतलब सौ बटा नौ, ग्यारह नौ निन्यानवे और एक सौ बटा नौ प्रतिशत। इसको, इसका दशमलव आप खुद से निकालना, क्या कहते हैं? एक बटा दस यानी दस प्रतिशत, एक बटा ग्यारह यानी ग्यारह नौ निन्यानवे और एक बटा सौ प्रतिशत, इसको भी दशमलव में आप निकालना। ठीक है, तो ये रहा भिन्न को प्रतिशत में बदलने का नियम। आगे चलते हैं, ये चौथा टाइप हो गया। देखो मैंने पहला क्या पढ़ाया था, प्रतिशत को भिन्न में, फिर उसका डेसिमल, फिर भिन्न को प्रतिशत में, फिर उसका डेसिमल, सॉरी भिन्न को प्रतिशत में तीन, और ये चौथा हो गया। ठीक, ये इसको कहते हैं प्रतिशत की जांच, प्रतिशतता की जांच। कैसे करेंगे प्रतिशतता की जांच? तो क्वेश्चन क्या है, आठ बत्तीस का कितना प्रतिशत है? तो यहां से कौन किसका डिनोमिनेटर है ये सीखने को मिलता है, और ये सीखना बहुत ही जरूरी है। किसको पूछा है? आठ को, किसका? बत्तीस का। तो ये आठ और जिसका भी होगा वो नीचे होगा। आठ किसका है? बत्तीस का। तो बत्तीस में से आठ कितना प्रतिशत है? प्रतिशत के लिए अभी भी क्या सीखा, सौ से गुना करना। पच्चीस चौके सौ, सॉरी आठ चौके बत्तीस और पच्चीस चौके सौ, कितना है कि आठ बत्तीस का पच्चीस प्रतिशत है। इस तरीके से आप बड़े आसानी से जांच कर सकते हो। फिर अगला प्रश्न है, पैंतालीस तीस का कितना प्रतिशत है? तो पैंतालीस किसका? तीस का। बड़ा है छोटा नहीं देखना है कि ऊपर बड़ा है कि छोटा, ऊपर जो भी है यहां से देखना है, जिसका होगा वो हमेशा डिनोमिनेटर में बनेगा। और गुना सौ, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह दुना तीस, और ये गया पचास से पचास तिया डेढ़ सौ, यानी एक सौ पचास प्रतिशत है। आगे साठ पैंतालीस से कितना प्रतिशत अधिक है? तो साठ पैंतालीस से कितना अधिक है? तो साठ पैंतालीस से पंद्रह अधिक है। तो पंद्रह कितना प्रतिशत, कितना प्रतिशत के लिए सौ से गुना है किसका? साठ पैंतालीस से तो 45 को हमेशा डिनोमिनेटर करेंगे, ठीक है। 60 अधिक है ना, किससे 60 अधिक है पूछो क्वेश्चन, तो 45 से, तो जिससे अधिक है उसको आप भाग दे दोगे अगर क्वेश्चन में अधिक बोला है तो। तो पंद्रह तिया पैंतालीस, अब सौ बटा तीन क्या होता है, तैंतीस एक बटा तीन प्रतिशत। बातें समझ में आ रही हैं आपको? चलो और आगे देखते हैं कि 1200 1500 से कितना प्रतिशत कम है। तो कम बोला है तो कम देखेंगे, 1200 कितना कम है, तो 1200 300 कम है, तो 300 कितना प्रतिशत है किसका, तो 1500 का, क्योंकि 1500 से किससे कम है, 1500 से कम है, तो 1500 का। इस तरीके से आपको खुद से क्वेश्चन पूछना है। जीरो जीरो और तीन पंजे पंद्रह, पांच दूना दस और ये जीरो, यानी 1200 1500 से 20 प्रतिशत कम है। तो ये चौथा टाइप भी हो गया। पांचवा टाइप, पांचवा टाइप में सीधे सीधे प्रश्न आपके पास है कि ये कैसे कैसे प्रश्न पूछेगा। आइए देखते हैं। एक सौ, सॉरी, छह सौ चालीस का एक का मतलब गुणा, बोर्ड मास में आप सीखेंगे का मतलब गुणा, 640 का 150 प्रतिशत में 100 से भाग और जोड़ 40 और कितने का, तो इसको हम ए कह दिए, ए का 120 प्रतिशत और जोड़ 160। इस तरीके से हल करेंगे तो आंसर मिलेगा। तो ये हो गया 50 तिया और 50 दुना और ये बत्तीस दुना चौसठ, तीस तिया नब्बे, नौ सौ साठ जोड़ चालीस एक ही बार लिखूं एक हजार और बराबर ये हो गया जीरो जीरो और दो छक्के दो पंजे, यानी सिक्स ए बटा पाँच। और जब ये कर रहे हैं, अच्छा चलो एक एक स्टेप कर लेता हूँ कि अब हम क्या करेंगे, एक हज़ार में से एक सौ साठ को घटा देंगे और ये पाँच इधर आके गुना हो जाएगा बराबर सिक्स है। इसको घटाओ, आठ सौ में से एक सौ गया नौ सौ, नौ सौ में से साठ गया आठ सौ चालीस। तो अब ये आठ सौ चालीस गुना पाँच और ये छः आगे भाग देगा और ये बचेगा एक का मान। तो इसको घटा दो, चौदह छक्के चौरासी, तो एक सौ चालीस पंजे चौदह पंजे सत्तर, सात सौ। ए का मान कितना आ गया सात सौ। तो ये रहा एक साधारण सा और एग्जाम में सीधे सीधे पूछे जाने वाला प्रश्न, कि ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में सीधे सीधे आ सकते हैं। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। 440 का 25 प्रतिशत जोड़ 360 का कितना प्रतिशत बराबर 800 का 20 प्रतिशत। इसका मान आप खुद से वीडियो को स्टॉप कीजिए और खुद से फाइंड कीजिए और रिप्लाई कीजिए।
440 का 25 प्रतिशत। अब क्या आप कर सकते थे, 25 प्रतिशत देखते के साथ डायरेक्ट एक बट्टा चार कर सकते थे, 440 बट्टा चार सर 110, ऐसे भी बना सकते हो। लेकिन फिर मैं कह रहा हूं कि मैं उन सभी स्टूडेंट को सिखा रहा हूं जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं VYAPAM की या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की, या फिर मैं उन स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूं जो पहले से पढ़ चुके हैं, एक बार रिवीजन करना चाहते हैं। तो फटाफट वीडियो फास्ट करके क्वेश्चन देखो, आंसर करो, आगे बढ़ो, ठीक है। इसलिए मैंने ऑप्शन नहीं लाया है, ये मैं आपको सिखाने के लिए वीडियो लाया हूं। जोड़ 360 का ए प्रतिशत बराबर 800 का 20 प्रतिशत। इस तरीके से हल भी कर सकते हैं। दो जीरो दो जीरो गया, एक जीरो एक जीरो अट्ठारह दूना छत्तीस, दो पंजे दस, एक पच्चीस चौके सौ, चार एकम चार। अब ये क्या आ गया, 110 जोड़ अट्ठारह ए बटा पाँच बराबर आठ दूना सोलह, एक सौ साठ। अब ये अट्ठारह ए बटा पाँच और एक सौ साठ में से एक सौ दस घटा पचास, तो ये अट्ठारह ए का मान क्या हो गया, पचास गुना पाँच। बोलो हाँ, ये 110 प्लस से इधर जाके माइनस हो जाएगा सिंपली, तो क्या बच जाएगा 50। तो अब ए का मान कितना हो जाएगा, 250 बटा अट्ठारह, ठीक है। तो ये हो गया 125 बटा नौ, ये कट गया ना दो से, दोनों अट्ठारह और 125, तो नौ एकम नौ, तीन बारह, पैंतीस, नौ चौके छत्तीस, लगभग चौदह प्रतिशत, ठीक है। ये पैंतीस है और ये है तो चौदह प्रतिशत लगभग, आप एग्जैक्ट भी निकाल सकते हो, तीन दशमलव नौ समथिंग प्रतिशत आएगा, ठीक है। फिर से एक बार, नौ एकम नौ, नौ तीन बारह, तो ये तीन पंजे और पाँच पैंतीस हो गया, नौ चौके छत्तीस, एक ही पॉइंट तो है, एक का नौवां भाग आएगा, तो लगभग हम चौदह प्रतिशत कह सकते हैं। इस तरीके से आप ले सकते हो आंसर। अगला प्रश्न, इसको आप वीडियो स्टॉप करके आंसर कीजिए। देख रहे हो एक एक टाइप पे दो तीन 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 क्वेश्चन के प्रैक्टिस करा रहा हूँ, जिससे आपका एक बढ़िया तरीके का प्रैक्टिस हो सके। चलो, यदि x माइनस वाई का पचास प्रतिशत, x माइनस वाई का मीन्स गुना पचास प्रतिशत बराबर है x जोड़ y के तीस प्रतिशत के, तो x, y x का कितना प्रतिशत है, ठीक है, वो निकाल लेंगे। पहले x y का मान निकाल लेते हैं। तो दोनों तरफ प्रतिशत से प्रतिशत कैंसिल आउट हो जाता है।
ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल। अब पाँच एक्स माइनस पाँच वाई बराबर तीन से इसमें गुना तीन एक्स तीन एक्स जोड़ तीन वाई। अब पाँच एक्स माइनस पाँच वाई तो एक्स को एक तरफ़ करो, ठीक है? तो ये पाँच एक्स और माइनस तीन एक्स बराबर तीन वाई जोड़ पाँच वाई। तो पाँच एक्स माइनस तीन एक्स कितना हो जाता है? दो एक्स। और ये हो गया आठ वाई। तब एक्स बटा वाई क्या हो जाएगा? ये आठ है यहाँ और ये दो यहाँ, इसको काटोगे चार बटा एक। तो यहाँ कह सकते हो x बराबर चार और y बराबर एक। ठीक है, अब प्रश्न क्या पूछा है उसी लैंग्वेज में रख लो। Y x का, y किसका, x का कितना प्रतिशत है ये हमको चाहिए। तो y कितना है एक, x कितना है चार, प्रतिशत के लिए क्या सौ, इससे काट दिए कितना बचा पच्चीस, यानी y x का पच्चीस प्रतिशत है। ये आपका उत्तर है। साधारण साधारण प्रश्न ही पूछता है और ये प्रश्न साधारण ही है, इससे बहुत ज्यादा ऊपर की चीजें हम लोग क्लास में पढ़ेंगे जब आप PathIASacademy को ज्वाइन करते हो ऑनलाइन या ऑफलाइन। बाकी अगले वीडियो में भी पढ़ेंगे। अभी इस वीडियो में बहुत कुछ है, मैं तो आपको आठ से दस टाइप की बात किया हूँ। ये लो, ये भी VYAPAM का फेवरेट क्वेश्चन है। छठा टाइप आ गया हमारे पास। छठा टाइप मतलब छठा क्वेश्चन नहीं है, बहुत सारे क्वेश्चन निकल लिए। पांच टाइप निकल गया मतलब पांचों के बीस, लगभग अठारह से बीस क्वेश्चन हो चुके हैं। Student get thirty percent marks in an examination, sorry एक छात्र एक परीक्षा में तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करता है। ठीक है भाई, ये ले लो तुम तीस प्रतिशत अंक, और तीस अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करके और तीस से फेल हो गया। अब तीस प्रतिशत अंक मिला है और रोए चल रहा है स्कूल में, मुझे तीस अंक कम मिले मैं फेल हो गया। ठीक है, ऐसा कोई करता नहीं, बस मजाक के लिए। इसको अगर तीस अंक कहीं से मिल जाए तो ये क्या होगा आप ही बताओ। तीस प्रतिशत लिया है और तीस अंक से फेल हो गया, अगर किसी ने इसको तीस अंक दे दिया तो ये पास हो जाएगा ना। और पास होने के लिए जितने कम से कम अंकों की जरूरत है उतना ही अंक इसको मिला है, ना एक अंक ज्यादा ना एक अंक कम, ये पास हो चुका है। और दूसरा, एक अन्य छात्र उसी परीक्षा में चालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करता है जो उत्तीर्ण अंकों से साठ अंक अधिक है। कि चालीस प्रतिशत तो इसको मिल गया, तो चालीस प्रतिशत मिल गया तो तू घर जा, यहां पर क्या कर रहा है? तो सारे स्कूल में घूम घूम कर बता रहा था कि मुझे पास होने से साठ नंबर ज्यादा मिला है, साठ नंबर ज्यादा मिला है। तब तक दस बच्चों ने घेर लिया उसको कि साठ नंबर दे।
ठीक है, पहले तो समझाया कि देख तुझे 40 प्रतिशत मिला है जो कि पास होने से 60 ज्यादा है, तो तुझे पास होने से मतलब है, तू पास हो जा और जितना ज्यादा है सब दे, नहीं देगा तो मार के छीन लेंगे। ठीक है, तो बच्चों ने यही किया, या तो वो दे दिया होगा या उससे मारकर छीन लिया गया, उसको जितना ज्यादा नंबर मिला है, जोक सपाट, okay, but question solve हो गया कि इसको 40 प्रतिशत अंक मिला है, जो 40 प्रतिशत अंक पास होने से 60 अंक ज्यादा है, अगर 60 अंक इससे ले लिया जाए तो भी ये फेल नहीं होता, ये पास ही रहेगा, क्योंकि पास होने के लिए निम्नतम जितने अंकों की जरूरत है उतना ही अंक इसको मिला है। यानी दोनों के दोनों पास हो गए, दोनों मुस्कुराने लगे। अब इसको तो मुस्कुराना ही पड़ेगा, वो तो खिलखिला गया, यानी दोनों का अंक बराबर है। अब प्रतिशत को एक तरफ कर लीजिए, तो ये है 40 प्रतिशत प्लस का, और ये प्लस इधर जाके माइनस हो जाएगा 30 प्रतिशत, और ये माइनस का 60 है तो इधर प्लस हो जाएगा, इसमें 30 जोड़ दोगे तो ये कितना हुआ 10 प्रतिशत, और ये कितना हुआ 90। 10 प्रतिशत का मान 90, तो 1 प्रतिशत का मान देखो 0 0 गया 9, तो 100 प्रतिशत का मान 1 गुना 100 होता है ना, 1 प्रतिशत है, 100 प्रतिशत निकालेंगे तो कितना आ जाएगा 900। कि ये जो परीक्षा है अधिकतम 900 अंकों की है, क्योंकि कोई भी एक परीक्षा अधिकतम 100 प्रतिशत की हो सकती है, यानी प्रतिशत चैप्टर में अगर कुछ भी बात होगी तो 100 के बेस पर बात होगी, 100 प्रतिशत की बात होगी। ठीक है, आइए और आगे चलते हैं। उसी का टाइप 6 ही है। दूसरा क्वेश्चन, आप चाहो तो आप वीडियो को स्टॉप करके खुद से सॉल्व करो, ज्यादा बढ़िया होता है। अब मैं फटाफट सॉल्व करता हूं, अब कहानी नहीं। एक छात्र को परीक्षा में 30 प्रतिशत अंक प्राप्त होते हैं और वह 20 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। 20 दे दिया तो उत्तीर्ण हो गया, यानी पास हो गया, ये पास हो गया। और दूसरे को 40 अंक और जो कि पास होने से 50 अधिक है, अगर इसका 50 ले लें तो ये भी उतना ही नंबर मिलेगा इसको जितना पास होने के लिए मिनिमम की जरूरत है। दोनों बराबर हो गया, 40 और 30 का डिफरेंस यहां से देख लो कितने का है, 10 प्रतिशत, और ये 50 आके जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा 70। तो डायरेक्ट आंसर ले सकते हैं कि 10 दही या 100, 10 गुना 10 करेंगे तो 100 हो जाएगा, और तो 70 गुना 10 करेंगे, थोड़ा सा स्मार्ट कैलकुलेशन हो गया, तो 100 प्रतिशत बराबर 700। अगर आपको थोड़ा सा कम समझ में ये आ रहा है तो पीछे वाले क्वेश्चन के थ्रू जाइए।
और इसको बार बार समझने की कोशिश कीजिए। मैंने बहुत सारे डेटा मन में ही कर लिया है। तो अगर ऐसे करने आएगा तो क्वेश्चन देखते ही सॉल्व कर लोगे कि 40 और 30 का अंतर कितना है 10 और 50 और 30 का 20 का अंतर कितना है 70। ध्यान रखना कि 50 माइनस बीस नहीं, दोनों को प्लस करना है, इधर माइनस उधर प्लस। तो 10 प्रतिशत का मान 70 तो 100 प्रतिशत का मान 700, देखते ही सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो ऐसे ही सॉल्व करते हैं इस अच्छे दो ही क्वेश्चन, सातवां आ गया। ऐसे और भी क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना है तो PathIASacademy में मैंने एक बुक लिख रखी है, उस वो बुक आपको पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल हो जाएगी, तो आप PathIASacademy को कॉल करके परचेज कर सकते हो। ओके, चलो सातवां टाइप है ये। A number is increased by 25%, then the number becomes 2060. Find the original number. एक संख्या में 25% की वृद्धि की जाती है। कितने की वृद्धि? 25% की वृद्धि की जाती है, तो संख्या 2060 हो जाती है। तो मूल संख्या ज्ञात कीजिए। मूल संख्या कैसे ज्ञात करेंगे? माना, एक बार ट्रेडिशनल फिर लॉजिकल बताऊंगा। माना मूल संख्या बराबर 100%, ठीक है। तो प्रश्नानुसार 100% और वो संख्या में 25% की वृद्धि हुई है, इंक्रीज मतलब प्लस और वृद्धि मीन्स 25%, और ये कितना हो जाएगा, बढ़ के संख्या कितनी हो गई है 2060, यानी 125% का मान है 2060, तो 1% का मान क्या होगा, ये जाके इधर भाग लग जाएगा 2060 बटा 125, तो 100% का मान क्या होगा, तो फिर एक गुना 100 होता है ना 100, एक में 100 से गुना किया तो, तो इधर भी हम 2060 बटा 125 को 100 से गुना कर देंगे। 25 चौके 100, 25 पंजे 125, पाँच चौके 20 और पाँच एकम पाँच, पाँच दूना दस, चार सौ बारह गुना चार, बारह चौके अड़तालीस, चार चौके सोलह। वो जो मूल संख्या है वो 1648 थी, 25% बढ़ा दोगे तो 2060 हो जाएगी। लड़के गलती क्या करते हैं कि 2060 का 25% निकाल के घटा देंगे तो वहां से गलत आंसर आएगा। ठीक है, अब इसका दूसरा मतलब मेथड क्या है, तो मैंने आपको बताया था कि मैं भिन्न का मतलब आपको समझाऊंगा, तो वो बात आ गई है। आप भिन्न का मतलब यहां से समझिए कि क्या है। जैसे कि हमारा भिन्न, अ, प्रति 25% संख्या में वृद्धि हुई है, तो ये 25% का मान भिन्न में क्या होता है? एक बटा चार। अब ये एक बटा चार क्या है? तो हमेशा जो भी किसी संख्या का हर वो मूल संख्या कहलाता है, यानी जो मूल संख्या निकालने की बात हो रही है वो होगी चार इकाई, और इसमें प्लस मीन्स वृद्धि हो गई है एक इकाई की। अगर वो संख्या चार है और वो एक बढ़ जाती है तो अब नई संख्या क्या हो जाएगी? चार जोड़ एक पांच, यानी पांच इकाई का मान बढ़ी हुई संख्या के बराबर होगा, जो कि है दो हजार साठ। तो एक इकाई का मान कितना हो जाएगा? पांच एक कम पांच, पांच चौके बीस, पांच एक कम पांच, पांच दूना दस, चार सौ बारह। तो चार इकाई, मूल संख्या कितनी है? चार इकाई। तो चार गुना चार सौ बारह बराबर सोलह सौ अड़तालीस। तो ये और जल्दी आंसर दे देगा। अगली बार से तो मैं उतना भी नहीं लिखूंगा। तो इस क्वेश्चन को बढ़िया से नोट कर लीजिए, समझ लीजिए। अब फटाफट प्रैक्टिस करेंगे। एक संख्या में साढ़े बारह प्रतिशत की वृद्धि है तो काफी डिफिकल्ट हो जाएगा, आप दूसरे मेथड से करोगे तो इसका कैलकुलेशन। वृद्धि की जाती है तो संख्या छत्तीस सौ हो जाती है, तो मूल संख्या ज्ञात करें। कैसे ज्ञात करेंगे मूल संख्या? तो साढ़े बारह प्रतिशत, इसका बारह दशमलव पांच प्रतिशत का भिन्न आज ही आपको पढ़ाया, क्या होगा? एक बटा आठ। वीडियो में बैक जाकर देखिए, दो बार पढ़ाया है। इसको भिन्न में बदल लो, प्रतिशत को किसमें बदल लो? भिन्न में बदल लो। अब ये बढ़ जाती है ना, साढ़े बारह की वृद्धि होती है तो बारह, ये एक बढ़ गया, तो ये बढ़ के कितना हो गया? आठ और एक नौ, यानी नौ इकाई का मान कितना हो गया? छत्तीस सौ। तो एक इकाई का मान कितना हो जाएगा? चार सौ। तो आठ इकाई का मान कितना हो जाएगा? आठ चौके बत्तीस सौ। तो यही होगी आपकी मूल संख्या, क्योंकि हमेशा हर को आप मूल संख्या कहेंगे, हमेशा किसी भी चैप्टर में। ओके, और आगे चलते हैं। इसका उत्तर दीजिए कि संख्या में सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत की वृद्धि, तो सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत की वृद्धि, इसका फ्रैक्शन आपको क्या बताया था? एक बटा छह। आज के वीडियो में देखिए, और ये कई बार प्रयोग होगा तो आप सीख जाओगे। तो एक बटा छह यानी मूल संख्या छह, तो वृद्धि कितने की? एक की, एक और छह सात, तो नई संख्या क्या हो गई? सात, यानी सात इकाई। सात इकाई का मान कितना कहेंगे? चार हजार नौ सौ सत्तर। तो एक इकाई का मान कितना कहलाएगा? सात सते उनचास, सात एकम सात, सात सौ सत्तर दस। तो छह इकाई का मान तो साठ सत छक बयालीस, यानी बयालीस सौ दस ही आपकी मूल संख्या थी, वृद्धि के बाद इतनी हो गई है।
I hope आपको ये चीजें समझ में आ गई। जब प्रैक्टिस कर लेंगे तो बड़े अच्छे से सीख लेंगे। यही हमारे क्लास का मोड होता है कि हम आपको क्लास में भी एक चीजों को देकर उसके ऊपर प्रैक्टिस कराएंगे और फिर आपको वर्कबुक देंगे। एक तो ये पीडीएफ भी देंगे, फिर ये सिखा लेंगे तो फिर आपको वर्कबुक देंगे। आप वर्कबुक हल कर लो, उसके बाद दुनिया का जो भी प्रश्न है उसको हल करो, इसके लिए आपको फ्री छोड़ देते हैं दुनिया का कोई भी प्रश्न। तो मेरा वर्कबुक, मेरा पीडीएफ अगर आपने सॉल्व कर लिया तो आप कुछ भी सॉल्व कर सकते हैं, किसी भी प्रतियोगी परीक्षा को फेस कर सकते हो, गणित में कोई समस्या नहीं होगी। चलो शुरू करें। एक संख्या में 20% की कमी की जाती है तो संख्या 160, ये सपोर्ट नहीं किया है, संख्या 160 हो जाता है तो मूल संख्या ज्ञात करो। कैसे ज्ञात करेंगे? तो 20% की कमी हुई है इस बार, कमी का मतलब माइनस होता है, और 20% का फ्रैक्शन 20 पंजे सौ, एक बटा पांच होता है, नहीं तो आप निकाल लोगे तुरंत बीस बटा सौ करके। अब ये क्या हो जाएगा, एक घट गया, यानी संख्या 5 से घट के 4 हो गई, पांच माइनस एक चार, यानी चार इकाई, चार इकाई का मान दिया हुआ है 160। घटी हुई संख्या कितनी है 160, और घटी हुई इकाई कितनी है 4 इकाई, तो एक इकाई का मान कितना हो जाएगा चार चौके सोलह चालीस, तो पांच इकाई का मान कितना हो जाएगा चार पंजे बीस, यानी मूल संख्या 200 थी। मूल संख्या कितनी थी 200। तो घटी हुई दिया है तो बढ़ी हुई निकाल सकते हैं, बढ़ी हुई दिया है तो घटी हुई निकाल सकते हैं। तो इससे टाइम मैनेज होगा ना आपका। मेन तो गेम है टाइम मैनेजमेंट का कि आप कितना टाइम मैनेज कर रहे हो। देखो इतने सारे क्वेश्चन करा दिए हैं, अब नहीं तो कब। मूल संख्या ज्ञात करो, आप ज्ञात करो और रिप्लाई करो। भले ही वीडियो देख रहे हो, जब आंसर फाइंड करो तो एक बार टाइप कर दो कि सर हमारा आंसर ये आया, ठीक है। A number is decreased by one four, uh, fourteen two by seven percent, तो fourteen two by seven percent का फ्रैक्शन डिक्रीज मतलब कमी माइनस, तो ये क्या हो जाएगा था इसका फ्रैक्शन एक बटा सात, तो सात से एक की कमी हो गई तो कितना हो गया छह, यानी सिक्स यूनिट, छह इकाई का मान कितना कहलाएगा बयालीस सौ, तो एक इकाई यानी एक यूनिट का मान कितना कहलाएगा छह सात बयालीस सात सौ, तो सात इकाई का मान सात सात उनचास। इससे फास्ट आंसर करके दिखाना मुझे अगर आप कर सकते हो किसी अदर मेथड से तो। ओके, मजा आया? फिर वही कहूंगा लाइक कर दो मजा आया तो, ठीक है। सब्सक्राइब तो कर ही लेना, 20 वीडियो की बात है, पूरे कोर्स की बात है ये। आठवां टाइप।
ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, खूब क्वेश्चन पूछता है यहाँ से। दो संख्या एक तीसरी संख्या से क्रमशः 20 प्रतिशत और 50 प्रतिशत अधिक है। तो पहले के संबंध में दूसरे का प्रतिशत क्या है? पहले के संबंध में दूसरे का प्रतिशत कैसे निकालें? तो माना तीसरी संख्या, माना थर्ड नंबर, ठीक है, लेट थर्ड नंबर इक्वल सौ। हमेशा जिससे कंपेयर किया जाए उसको हिंदी में लिख सकते हो, माना तीसरी संख्या कितनी है? सौ। क्रमशः बीस प्रतिशत और पचास प्रतिशत अधिक है, यानी दो संख्याएँ, यह है पहली संख्या फ़र्स्ट नंबर, थोड़ा सा अंग्रेज़ी में भी बताने का बनता है भाई, और दूसरा है सेकंड नंबर। तो पहला नंबर क्या है? आपको इतना समझ में आना चाहिए और आ भी रहा होगा। बीस प्रतिशत अधिक और दूसरा कितना है? पचास प्रतिशत अधिक। तो प्रतिशत निकालना तो सिखाया ही नहीं बरखुदार, अब तक मैं पढ़ाए जा रहा हूं, पढ़ाए जा रहा हूं, तो अब तक तो प्रतिशत निकालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी, अब ज़रूरत है और इसके आगे भी है, तो मैं आपको प्रतिशत निकालना सिखा दे रहा हूं। जैसे आपसे बोलेगा कि 540 का 540 का 30 प्रतिशत ज्ञात करें, तो आप नॉर्मली कैसे करोगे कि 540 का 30 बटा सौ, ठीक है, ऐसे प्रतिशत ज्ञात किया जाता है। प्रतिशत को चेक करना आपको सिखाया था, लेकिन प्रतिशत ज्ञात करना नहीं सिखाया था। तो तीन चौके बारह हासिल एक और तीन पंजे पंद्रह और एक सोलह, एक सौ बासठ आपका उत्तर होगा। लेकिन ये तो ट्रेडिशनल मेथड है, इसको तो सीखना ही है, इसके थ्रू तो जाना ही है। और भी मेथड है क्या? और दूसरा मेथड बताता हूँ। दूसरा मेथड क्या है कि आप लिख दो 540 और किसी भी संख्या का आप 10 प्रतिशत निकालना चाहते हो तो इसके इकाई अंक के बाद दशमलव लगा दो, ये हो गया चौवन। ये भी प्रश्न हो सकता था ना, 540 का 10 प्रतिशत कितना होगा, तो उत्तर कितना होगा? चौवन। ठीक है। दूसरी चीज कि अगर इसका 20 प्रतिशत पूछते तो 10 का दुगना होता है 20, तो चौवन का दुगना कितना होगा? 108। बोलो हाँ। अगर इसका 30 प्रतिशत पूछ दे तो 10 का तिगुना होता है 30, तो चौवन का तिगुना कितना होगा? 50 का तिगुना 150, चार का तिगुना 12, तो 150 और 12 एक सौ बासठ। लो आंसर मैच कर गया। तो आप ऐसे भी आँखों आँखों में प्रतिशत निकाल सकते हो देख के ही। बाकी आपसे ऐसे ही पूछेगा, मान लो कि चौवन का एक प्रतिशत कितना होगा, 540 का एक प्रतिशत। तो क्या करोगे? 500 ऐसे तो निकाल ही लेना। 540 और दो अंक के बाद दशमलव, यानी पाँच दशमलव चार ज़ीरो। वैसे ही दो, तीन, पाँच प्रतिशत आप गुना कर करके निकाल सकते हो। तो सौ का बीस प्रतिशत कितना होगा? तो दस प्रतिशत दस, बीस प्रतिशत बीस, यानी इसमें बीस जुड़ जाएगा। तो सौ में जब आप सौ का बीस प्रतिशत बीस होता है तो बीस जोड़ दोगे तो ये पहली संख्या हो गई एक सौ बीस, और इसका पचास प्रतिशत पचासी होगा, पचास जोड़ दोगे तो पहली संख्या हो जाएगी एक सौ पचास। I think बातें समझ में आ रही हैं। तो पहली संख्या मिल गई 120, दूसरी संख्या मिल गई 150 और तीसरी संख्या मिल गई 100। अब तो जो पूछेगा वो बता सकते हैं। क्या पूछा है? पहले के संबंध में दूसरे का प्रतिशत, यानी पहले के संबंध में दूसरे का प्रतिशत, यानी दूसरा कितना प्रतिशत है किसका? पहले का। ठीक है, तो दूसरा है 150, पहला है 120 गुणित 100। ऐसे नहीं तो ये गलती होना यहाँ से आम बात है। तीन पंजे पंद्रह और तीन चौके बारह, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा? एक सौ पच्चीस प्रतिशत। I hope आपको बातें समझ में आ रही हैं। तो ये आठवां टाइप का पहला क्वेश्चन था। अब ये देखो नौवां टाइप, आठवां में एक ही बताया है, चलो उसमें और भी यही आएगा कि ये दो संख्या है, तीसरी से इतना इतना अधिक है, तो खैर ठीक है क्वेश्चन। नौवां टाइप, यदि वंदना की आय आरती की आय से 25 प्रतिशत अधिक है तो आरती की आय वंदना की आय से कितना प्रतिशत कम है? तो ये भी बड़ा ही फेमस क्वेश्चन होता है। वंदना की आय आरती की आय से 25 प्रतिशत अधिक, तो एक तरफ आरती और दूसरी तरफ वंदना, वंदना, ठीक है, आरती वंदना कर रही है। जोक्स अपार्ट अगेन, वंदना की आय आरती की आय से 25 प्रतिशत अधिक है। माना आरती की आय 100 है तो वंदना की आय कितनी हो जाएगी? 25 प्रतिशत अधिक। तो 100 का 25 प्रतिशत 25 ही होता है, 100 में 25 जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा? 125। ध्यान रखना ये प्रतिशत है, ये 25 है, होगा ना। आरती की आय 100 है तो वंदना की आय हो जाएगी 125। तो अब क्वेश्चन पूछा कि आरती की आय वंदना की आय से कितना प्रतिशत कम है, तो वंदना से कितना कम है सिखाया था ना आपको वहां प्रतिशत चेक करना। तो देखो ये कितनी कम है, 25, ये 25 ज्यादा थी तो ये 25 कम है यूनिट्स में, बट प्रतिशत चेंज कितना हुआ, तो 25 कितना प्रतिशत है किसका आप बताओ, 100 का या 125 का, आपको रिप्लाई करो।
कि वंदना से चेक किया जा रहा है, वंदना से आरती कम है तो वंदना से भाग देंगे। हर किसको बनाए, इसे में अब समस्या आती है। 25 पंजे 125 और पांच दूना दस बीस, यानी आरती की आय वंदना की आय से 20 प्रतिशत कम होएगी। I think आपको ये चीज अच्छे से समझ में आई है। वैसे ये क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन का रिप्लाई कीजिए। यदि अंकिता की आय आरती की आय से 20 प्रतिशत अधिक है तो फिर से एक तरफ आरती और दूसरी तरफ अंकिता। माना आरती की आय 100 और अंकिता की आय आरती की आय से 20 प्रतिशत अधिक है, तो डायरेक्ट कहूं ना अब 120। तो आरती की आय अंकिता से कितने प्रतिशत कम है, तो आरती इससे 20 कम है। देखो ये 20 ज्यादा थी तो ये 20 कम है, लेकिन ये प्रतिशत कमी कितने की है, प्रतिशत कमी तो 20 कितना प्रतिशत है किसका, 120 का। तो 20 छह 120, अब 100 बटा छह पढ़ाया था ना, क्या होता है याद करो, 16 दो बटा तीन, नहीं तो काट के सॉल्व कर लेना। ये 50 और तीन सोलह तिया अड़तालीस और दो बटा तीन प्रतिशत। ठीक है, आपको समझ में आ रही है आप सारी बातें, मुझे पूरा पूरा यकीन हो रहा है। दसवां टाइप, एक शहर के अब जनसंख्या संबंधित प्रश्न, यानी कहोगे कि ये टाइप थ्री हो गया, तो ऐसे क्वेश्चन और भी मिलेंगे वीडियो टू में, बट एक क्वेश्चन यहाँ देखते हैं। वर्तमान में एक शहर की जनसंख्या एक लाख है, ठीक है भाई, एक लाख है इस शहर की जनसंख्या, एक लाख में कितने जीरो होते हैं तो पांच, कुल संख्या कितनी होती है तो छह। यदि जनसंख्या में प्रत्येक वर्ष दस प्रतिशत की वृद्धि होती है तो तीन वर्ष बाद शहर की जनसंख्या ज्ञात करो। तो देखो दस प्रतिशत की वृद्धि तो दस प्रतिशत बन जाता है, पहले जनसंख्या सौ प्रतिशत थी, इसमें दस प्रतिशत जोड़ दोगे तो ये हो जाता है एक सौ दस, यानी हर साल जनसंख्या सौ का एक सौ दस हो जाएगा। तो आप इसमें क्या कर सकते हो, तो एक सौ दस बटा सौ एक साल के बाद हुआ, और ये कितनी बाद हुआ, तीन वर्ष बाद शहर के जनसंख्या चाहिए, तो इसका घात तीन कर दो या इसको तीन से गुना कर लो। एक बार फिर बताऊंगा इसको, एक सौ दस बटा सौ। अब इसको काट काट के हल कर लो। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा क्या तरीका है कि दस प्रतिशत का भिन्न आपको समझाया था कि ये होता है एक बटा दस, यानी शहर की वास्तविक जनसंख्या हर होगा यानी दस, और वृद्धि मतलब दस से एक बढ़ गया, कितना हो गया ग्यारह, तो दस का ग्यारह हो गया यानी ग्यारह बटा दस हो गया। जो जनसंख्या दस प्रतिशत बढ़ने का मतलब ग्यारह बटा दस, तो आप यहां से एक लाख गुना ग्यारह बटा दस, तीन साल बाद है तो यहाँ घात तीन कर दो। आप इसको भी आंसर करो, हल करोगे तो आंसर है, आप हल कर लेना। मैं दूसरा मेथड बता रहा हूँ, ये पहला मेथड है, ये दूसरा मेथड। कि एक लाख, अब ग्यारह का क्यूब तेरह सौ इकतीस होता है और दस का क्यूब एक हज़ार होता है, तो तीन जीरो से तीन जीरो कट गया और एक तीन तीन एक जीरो जीरो ये जनसंख्या हो जाएगी। कब? तीन साल के बाद। बड़े आराम से आंसर आपको मिल जाएगा। यहाँ से भी काट सकते हो, एक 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 एक, फिर एक, एक दो तीन, एक दो तीन, यहाँ से तीन, दो और एक तीन, तो ग्यारह ग्यारह ग्यारह, तेरह सौ इकतीस गुना सौ, ऐसे भी आपका आंसर आ सकता है। क्योंकि मैं फ्रैक्शन सिखा रहा था इसलिए फ्रैक्शन वाला भी बताया। ओके, अब एक ये टाइप है, एक आदमी की आय पहले दस प्रतिशत की वृद्धि हुई और बाद में बीस प्रतिशत की फिर से वृद्धि हुई, तो कुल आय में प्रतिशत वृद्धि ज्ञात करें। तो माना उस व्यक्ति की प्रारंभिक आय कितना माना सौ, पहले दस प्रतिशत की वृद्धि हो गई तो ये क्या हो जाएगा, दस बढ़ जाएगा, तो ये हो गया एक सौ दस, और फिर बीस प्रतिशत की वृद्धि हो गई तो अब इसका बीस प्रतिशत बढ़े हुए आय का बढ़ता है तो दूसरी बार, तो ग्यारह दूना बाईस की वृद्धि यहाँ से हो गई। अब ये कितना हो गया एक सौ बत्तीस, तो सौ का एक सौ बत्तीस होना तो कितने की वृद्धि हुई बत्तीस की, और सौ पर हुआ है तो चेक करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट कह देंगे कि उसकी आय में बत्तीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ठीक है, तो इस तरीके से कितने क्वेश्चन आते हैं आइए मैं आपको सिखा दूं कि दोनों बार वृद्धि हो सकती है। अगर दोनों बार उसकी आय में दस दस प्रतिशत की वृद्धि हुई है तो ओवरऑल वृद्धि इक्कीस प्रतिशत की होती है। दोनों बार अगर उसकी आय में बीस बीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है तो ओवरऑल वृद्धि बीस बीस चालीस और चार चौवालीस प्रतिशत की होती है। तो ऐसे दोनों बार में वृद्धि हो सकती है, दोनों बार में दस दस प्रतिशत की कमी हो सकती है, एक बार में वृद्धि हो सकती है और एक बार में कमी हो सकती है। तो इसके चार टाइप आते हैं। तो ये काफी लंबा वीडियो हो गया, इतना ज़्यादा यूट्यूब पे पढ़ाना सारी चीज़ें मैं फिर से कह रहा हूँ पॉसिबल नहीं है। बाकी आगे की चीज़ें जानने के लिए आप PathIASacademy के क्लास को भी ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन जनसंख्या से संबंधित, जनसंख्या वृद्धि कमी से संबंधित एक और वीडियो परसेंटेज पे आएगा। ओके, तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम लोग परसेंटेज टू के साथ। हर हफ्ते में एक वीडियो आना निश्चित है, तो आप जुड़े रहिए PathIASacademy के साथ। Bye bye, take care.